अपने मन को साध लेने और सांध करने पर आप अराम का हैसास करेंगे और अपने आपको हर वक्त कार के लिए तयार पाएंगे जब आपको अपने लिए उपयुक तरीका मिल जाए तो उसका लगतार अभयास करें इससे जरूरत होने पर आप अधिक तिव्र से अपने मन को सांध करने में समर्थ हो पाएंगे इसके लिए आप सुझहाओ का इस्तिमार कर सकते हैं नसियत ओ सच्चाई है जिसे हम ध्यान से नहीं सुनते हैं और तारिफ ओ धोखा है जिसे हम ध्यान से सुनते हैं इसी परकार ध्यान यानि मिरिटेशन डिफ व्रेटिंग एक्सरसाई गहरी सांस लेने का अभयास करें कहरी सांस लेने का अभ्यास आपके मस्तिक को सांद करने में कारिगर है इसे प्रतिदीर अभ्यास करें तनाव के समय या करने से आपो बहुत मज़ुद मिलेगा दूसरा है सधनाम में प्राथना या किसी एक विशुष सोच अस्थान, सब्द, रंग अथवा पदास पर ध्यान के अंदित करनते हुए अपने दिमाग को या मस्तिक को सुद करने की प्रकिलिया है तीसरा है मांसिक कलपना का प्रयास करें या ध्यान मुद्रा में एक निर्देशिक कलपना की तरह है जिसे आप एक सांतिमा या ग्रिश्य की कोमल कलपना करते हैं चोथा है योग का अभियास करें, योग एक परकार का मांस्पेशिया में खिजाव अधवाला चीलापन लाने वाला अधीक प्रभाव वाला ब्याब है, इसे रोजाना अधीक से अधीक मातरा में करें, इसे आपको बहुत फायदे मिलेंगे, पाँचवा है अधीक मातरा में पानी पीए, पानी आपके सरीर में जल्योजन को बनाये रखती है, योग शरीर के हानिकार कम्याओं को मुप्त करने में मदद करती है, पाचवा है सुद्धे भोजन, आप अच्छे खाना का सेवन करें, फास्ट फूड बिल्कुन लखाएं, इस सनीर के लिए बहुत हानिकार रखोएं, सातवा है अपने पसंदीदा करे कलापों में भाग लें, ये आपको खाना बनाना पसंद हो, ये आपको रीडिंग करना ये आपको खेल खुद पसंद, तो इसमें जरूर भाग लें, आठवा है खुद को बार बार दुहराय जाने वाले कि ये कलापों में भ्यास्त रखें, आपके दिमाग में अलग से थोट नहीं चलेंगे, और आपका दिमाग बिल्कुल सांत रहेगा, और अपने मन को बस मे करने में आपका मियाब हो जाएंगे, नौवा है सांति दायक संगीत सुने, आपको हाई कोर, रहोक या रहे पसंद हो सकते हैं, लेकिन धीमी इरसान धुन आपके दिमाग को सांत करने में सायक होते हैं, और आपको अलग चीज़ सोचने में मदद करते हैं, और आप आगे यहां दो आपके करते हैं, यहां रहा हैं